तो इस वीडियो में बात करेंगे आप एसएस का रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, जिससे आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने में बहुत आसानी होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आना होगा, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया। आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ आ जाएंगे और उसके बाद यहाँ पर न्यू यूजर रजिस्टर नाउ पे क्लिक करें। जैसे ही न्यू यूजर रजिस्टर नाउ पे क्लिक करेंगे आपके सामने ये फॉर्म खुलकर आएगा। सबसे पहले आपके पास आधार कार्ड है तो अगर है तो येस कर दें। उसके बाद आधार कार्ड नंबर डालें, वेरीफाई आधार कार्ड दोबारा डालना है और अगर नहीं है तो नो करेंगे। यहाँ पर आईडी टाइप सिलेक्ट करेंगे, जिसमें driving licence, employee ID, government या पीएसयू या प्राइवेट जॉब की, या फिर PAN card, passport, school ID card, voter ID card, इसमें से कुछ आपको सिलेक्ट करना है। तो अगर आपके पास आधार है तो आप आधार नंबर डाल दें दोनों बार और वेरीफाई कर दें। अगर नहीं है तो आप इसको सिलेक्ट करें और यहाँ पर कोई आईडी सिलेक्ट करें। उसके बाद अगर आप आईडी सिलेक्ट करते हैं तो आपको आईडी जो है, उसके बाद अगर आप आईडी सेलेक्ट करते हैं तो आईडी नंबर डालना होगा। उसके बाद अपना नाम डालना होगा और नाम के बाद आप जो है नाम को दोबारा वेरीफाई करेंगे। उसके बाद अगर आपने कभी नाम चेंज किया है, जैसे लोग टेंथ में नाम चेंज कर देते हैं या कुछ गड़बड़ होता है तो उसको दोबारा चेंज करते हैं, तो येस करें अगर चेंज किया है, वहाँ पर चेंज नाम आपको डालना होगा और अगर नहीं किया है तो नो पे क्लिक कर दें। उसके बाद फादर नेम डालना है और उसके बाद आपको जो है फादर नेम वेरीफाई करना है। उसके बाद आपको अपनी मदर नेम डालना है, मदर नेम के बाद उसको दोबारा फिल करना है और उसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ डालनी है। डेट ऑफ बर्थ आपको दोबारा वेरीफाई करना है और डेट ऑफ बर्थ भरने के बाद आपको जो है टेंथ की जानकारी देनी है। सबसे पहले आपको बोर्ड सेलेक्ट करना है, कौन से बोर्ड से आपने टेंथ किया है। अगर आपने सीबीएसई से किया या किसी भी बोर्ड से तो आप बोर्ड सेलेक्ट करें इस पर क्लिक करके। उसके बाद आपको बोर्ड को वेरीफाई करना होगा, यानी कि दोबारा सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपको जो है रोल नंबर भरना होगा। रोल नंबर के बाद आपको रोल नंबर जो है दोबारा वेरीफाई करना है, यानी कि दोबारा भरना है। उसके बाद ईयर ऑफ पासिंग सेलेक्ट करना है, कब आपने पास किया था। टेंथ आपने जब पास किया आप उसको सिलेक्ट करें। उसके बाद आपको जो है वेरीफाई करना है कब पास किया था टेंथ, तो दोबारा वेरीफाई करें। उसके बाद अपना gender male female transgender select करें, उसको वेरीफाई करें। लेवल ऑफ एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपको टेंथ पास है या फिर आप ट्वेल्थ पास हैं, डिप्लोमा पास हैं, ग्रेजुएट हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं या फिर पीएचडी, आपको इसको सिलेक्ट करना है। उसके बाद अपना मोबाइल नंबर आपको भरना है और मोबाइल नंबर दोबारा वेरीफाई करें, ईमेल आईडी भरें और ईमेल आईडी आप दोबारा वेरीफाई। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर भरना है, फिर दोबारा मोबाइल नंबर वेरीफाई करना है। उसके बाद ईमेल आईडी भरनी और ईमेल आईडी वेरीफाई करनी। उसके बाद आपको जो है अपने राज्य को सिलेक्ट करना है या फिर यूनियन टेरिटरी जहां से आप रहने वाले हैं उसको सिलेक्ट करें।
सारी डिटेल भरने के बाद आपको सेव बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आ जाएगी, आपको इसको कंफर्म करना है। कंफर्म करने के बाद आपकी ईमेल पे एक पासवर्ड आएगा। यहाँ पर आप इसको क्लोज कर दें। आपका ये जो है रजिस्ट्रेशन नंबर आ गया, आप ओके बटन पे क्लिक करें। इसके बाद अब यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना जो आपकी मेल पे आया होगा रजिस्ट्रेशन नंबर। उसके बाद आपको जो है पासवर्ड भरना, रजिस्ट्रेशन और पासवर्ड जैसे आएगा आप इसको डाल दें और दोबारा जो है इसको चेंज करना है। तो कैप्चा फिल करें। अब आप देख सकते हैं चेंज पासवर्ड का तुरंत ऑप्शन आएगा। यहाँ पर आपको पुराना पासवर्ड डालना है, जो पुराना पासवर्ड था उसको डालें। उसके बाद आप नया पासवर्ड बनाएं। पासवर्ड में आपको एक कैपिटल लेटर लिखना है, एक नंबर लिखना है, एक स्पेशल कैरेक्टर लिखना है और एक जो है कम से कम आठ कैरेक्टर का होना चाहिए। तो आप इसको ध्यान रखें। उसके बाद आप पासवर्ड जो है कंफर्म करें और सबमिट बटन पे क्लिक कर दें। अब आप देख सकते हैं पासवर्ड जो है आपका चेंज हो चुका है। यहाँ पर क्लोज बटन पे क्लिक करें। इसके बाद आपको दोबारा लॉगिन करना है। अब आपको जो है एडिशनल इन्फॉर्मेशन भरनी, ये सारी जानकारी आपको भरनी है। एक बार अच्छी तरह से चेक कर लें, पुराना है उसको चेक करने के बाद जैसे ही नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे ये आपको जानकारी भरनी है, आपको कैटेगरी भरनी है। अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करें, उसके बाद वेरीफाई करें, उसके बाद नेशनलिटी सेलेक्ट करना है आप। उसके बाद आइडेंटिफिकेशन ऑफ मार्क्स, यानी कि आपके शरीर पे कोई निशान जिससे आपकी पहचान की जा सके तो उसको आप जो है भर दें। जैसे कि आपके गले पे निशान है या फिर कहीं पे है तो उसको लिख दें। उसके बाद अगला ऑप्शन आता है पीडब्ल्यूडी कैटेगरी का, पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी। अगर आप डिसेबल्ड पर्सन है तो यस करें और यहाँ पर आप O H, V H, V H, H H जो भी है सिलेक्ट कर लें। वी एच मतलब ब्लाइंडनेस एंड लो विजन है और डीफ एंड हार्ड हियरिंग जो है एच एच होता है। इसके अलावा लोकोमोटर डिसेबिलिटी ओ एच होता है। अदर में भी ऑटिज्म वगैरह आता है तो आप यह इसको सिलेक्ट कर लें यहाँ पर। उसको सिलेक्ट करने के बाद आपको सर्टिफिकेट नंबर डालना होगा, लेकिन अगर आप पीएच कैटेगरी में नहीं है तो नो कर दें और ये ऑप्शंस जो है बंद हो जाएंगे। इसके बाद आपको जो है परमानेंट एड्रेस भरना है। परमानेंट एड्रेस भरने के बाद आपको अपना स्टेट और डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको जो है प्रेजेंट एड्रेस भरना है, मतलब जहां अभी आप रह रहे हैं। अगर आपका सेम है तो आप इस पर क्लिक कर दें, मेरा सेम है, नहीं है तो आप इसमें भर दें। परमानेंट एड्रेस आपका स्थायी पता है। और जैसे कि अगर आप कहीं रह रहे हैं, जैसे दिल्ली में रह रहे हैं और आप बिहार या यूपी या फिर कहीं एमपी कहीं के भी रहने वाले हैं तो आप जो है ये प्रेजेंट एड्रेस में भरेंगे अगर भरना चाहें तो। अगर नहीं है, एक ही जगह रह रहे हैं तो आप सेम है तो यस कर दें। उसके बाद जो है सेव बटन पे क्लिक करें।
सेव बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर additional and contact detail are save successfully आ गया है। अब इसको क्लोज कर दें। इसके बाद जो है ये डिक्लेरेशन फॉर्म आया है, आप इसको पढ़ लें। उसके बाद इस बॉक्स को क्लिक करें और टेक ड्राफ्ट प्रिंट, आप यहाँ पर इसका प्रिंट भी ले सकते हैं। फाइनल सबमिट पे क्लिक करें, इस पे क्लिक करेंगे इसका प्रिंट आ जाएगा, आप प्रिंट ले सकते हैं। आप देख सकते हैं ये पीडीएफ फॉर्म में आ गया है। आप इसको चाहे तो डाउनलोड भी कर लें ड्राफ्ट को। ये पूरा फॉर्म आ जाएगा आपका। और यहाँ पर नीचे जो है नोट भी लिखा हुआ, फाइनल सबमिशन चौदह दिन के अंदर आपको करना है। यहाँ पर आप फाइनल सबमिट बटन पे क्लिक करें। जैसे इस पे क्लिक करेंगे आपके सामने मोबाइल पे ओटीपी आएगा, तो आप मोबाइल पे ओटीपी भरें या फिर ईमेल पे एक ओटीपी आएगा, वहाँ से भी भर सकते हैं। आप देख सकते हैं ईमेल पे एक ओटीपी आया है। इसके बाद आप कैप्चा फिल करें। कैप्चा फिल करने के बाद जो है आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। इसके बाद आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। सबमिट बटन पे क्लिक करें। अब आप देख सकते हैं हमारा जो है रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो चुका है। अब आपको लॉगिन करना है और एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते समय कुछ इस तरह का आपका डैशबोर्ड होगा, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सारे एप्लीकेशन फॉर्म होंगे। जो अप्लाई करना होगा वहाँ पर अप्लाई का बटन होगा, आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। तो ये थी इसकी रजिस्ट्रेशन की जानकारी और इससे रिलेटेड कोई और जानकारी चाहते हैं तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ये वीडियो देखने के लिए और मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपको लॉगिन करना है। तो लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से आएगा, multitasking non technical staff and havildar, CBIC CBN। तो आपको यहाँ पर नीचे जो है अप्लाई बटन दिया गया है, आप इस पर क्लिक करें। जैसे ही अप्लाई बटन पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह से पेज खुल कर आएगा। यहाँ पर आपकी जो है पुरानी डिटेल सारी दी गई है, आपका नाम वगैरह। आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले preference of examination centre select करना है। सबसे पहले आप पहला एग्जामिनेशन सेंटर सेलेक्ट करें, उसके बाद दूसरा एग्जामिनेशन सेंटर सेलेक्ट करें, उसके बाद आपको जो है तीसरा एग्जामिनेशन सेंटर सेलेक्ट करना है। इसके बाद जो है इसके बाद जो है medium for computer based examination CBE, इसमें आपको मीडियम सेलेक्ट करना है कि आप हिंदी मीडियम में देंगे एग्ज़ाम। यहाँ पर इतनी लैंग्वेज है, आप इसमें से सेलेक्ट कर सकते हैं। इंग्लिश मीडियम में देंगे या फिर असमी, बंगाली, गुजराती, जो लैंग्वेज आप सेलेक्ट करेंगे वो आपके सामने आ जाएगी, उसी में आपका पेपर होगा। तो आप जो है अपना अच्छे से जिसमें तैयारी की है उस लैंग्वेज सेलेक्ट करें। उसके बाद आपको मीडियम दोबारा वेरीफाई करना होगा। उसके बाद जो है अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो येस कर दें और अगर नहीं है तो नो बटन पे क्लिक कर दें। यहाँ पर date of joining arm force वगैरह है, तो अगर नो करेंगे तो ये जो है सारे बंद हो जाएंगे। और इसके बाद अगला ऑप्शन है, अगर आप एज रिलैक्सेशन चाहते हैं तो यस कर दें, अगर नहीं चाहते हैं नो कर दें। उसके बाद अगर आप यस करेंगे तो यहाँ पर एज रिलैक्सेशन कोड आ जाएगा, आपको उसको सिलेक्ट करना होगा। जिस कैटेगरी में आप एज रिलैक्सेशन अप्लाई करेंगे उस कैटेगरी को सिलेक्ट करें। उसके बाद अगला ऑप्शन है preference of state and union territory and CCA. तो आपको यहाँ पर प्रेफरेंस सिलेक्ट करना है। यहाँ पर स्टेट कोड दिया गया है और सबसे और आपको यहाँ ये बात ध्यान रखनी होगी, अगर आप दो ही स्टेट भरना चाहते हैं तो उसके बाद यहाँ पर एक्स का निशान है, आपको बाकी बॉक्स में एक्स का निशान भरना होगा। तो सबसे पहले मैं उत्तर प्रदेश अगर सेलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पर उसका कोड हमें ढूंढना होगा। उत्तर प्रदेश का 25 है और लखनऊ हवलदार CGSC इसका 23 है। तो आप यहाँ पर इस तरह से अपने कोड भरें और अगर आप कोई नहीं भरना चाह रहे हैं तो सब में जो है प्रेफरेंस, और अगर आप नहीं भरना चाह रहे हैं तो प्रेफरेंस में एक्स भर दें। उसके बाद आपको ओके बटन पे क्लिक करना है। मैंने केवल एक भरा है, आप जितने भरना चाहें यहाँ पर भर दें और इसको रीसेट भी कर सकते हैं। इसके बाद आपको हाईएस्ट क्वालिफिकेशन यहाँ पर सिलेक्ट करनी होगी। आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है, MBA, MCA जो भी है आप उसको सिलेक्ट करें। उसके बाद आपको क्वालिफिकेशन, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की डिटेल देनी है। टेंथ स्टैंडर्ड की पहले आप सिलेक्ट करें। उसके बाद आपको यहाँ पर स्टेटस सेलेक्ट करना है, टेंथ पास है या अपेयरिंग है। उसके बाद कब पास किया है वो तो आपका आ जाएगा। परसेंटेज आपको जो है या फिर CGPA भरना होगा। उसके बाद अगला ऑप्शन है, अगर आप अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन को अवेलेबल कराना चाहते हैं एक्सेसिंग जॉब अपॉर्चुनिटी, तो आप यस कर दें, अन्यथा आप नो पर क्लिक करें, ये आप पर है। इसके बाद आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं फोटोग्राफ का ऑप्शन है और सिग्नेचर का है। तो सबसे पहले आपको फ़ोटो अपलोड करना है। चूज फाइल पे क्लिक करें और फोटो सेलेक्ट करें। फोटो और सिग्नेचर सेलेक्ट करने के बाद आपको जो है उसके बाद आपको यहाँ पर यस नो करना है कि आपका फोटोग्राफ जो है 18 अक्टूबर 2022 से पहले खींचा गया है या उसके बाद, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। आप लेटेस्ट फ़ोटो जो है उसको खींच के अपलोड करें, वो ज़्यादा सही रहेगा। उसके बाद आप यहाँ पर वेरीफाई करेंगे I agree button पे और यहाँ पर एक कैप्चा फिल करें। इसके बाद प्रीव्यू बटन पे क्लिक करें। प्रीव्यू बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका सारा फॉर्म खुलकर आ जाएगा, आप देख सकते हैं। आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को अच्छी तरह से चेक कर लें। अगर एडिट मॉडिफाई करना है तो एडिट मॉडिफाई पे क्लिक करके इसको एडिट कर लें, अन्यथा सबमिट बटन पे क्लिक करें और ओके बटन पे क्लिक करें। इसके बाद यहाँ पर दिखाई दे रहा है application form is received, content not verified, do you want to proceed for payment. तो पेमेंट से पहले आप इसमें प्रिंट पे क्लिक करें और प्रिंट कर लें। यहाँ पर आपकी डिटेल्स दिखाई दे देगी। अगर कुछ गड़बड़ है तो आप मॉडिफाई कर सकते हैं बाद में। और उसके बाद पेमेंट के लिए यस बटन पे क्लिक करें और पेमेंट का ऑप्शन पे चले जाएंगे, वहाँ से आपको पेमेंट करना है।
और अगर आप अभी पेमेंट नहीं करना चाहते हैं तो इस नो बटन पे क्लिक कर दें। उसके बाद यहाँ पर एप्लीकेशन हिस्ट्री आ जाएगी, तो आप एप्लीकेशन हिस्ट्री में जाएंगे तो आपके एप्लीकेशन की हिस्ट्री यहाँ पर आ जाएगी, क्या-क्या आपने अभी किया है और आपको क्या-क्या करना है, सारी डिटेल जो है यहाँ पर आ जाएगी। अब आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन स्टेटस कंप्लीट हो गया है, फोटो और सिग्नेचर अपलोड हो चुके हैं, अप्लाई जो है कंप्लीट है। बस पेमेंट अभी यहाँ पर करना, मैंने अभी पेमेंट नहीं किया है, तो आप पेमेंट भी कर सकते हैं पेमेंट में जाके, और उसके बाद एप्लीकेशन स्टेटस जो है कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं क्लोज़ कर रहा हूँ। तो इसी तरह आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। पेमेंट करने के लिए आपको पेमेंट पे क्लिक करना होगा और यहाँ पर ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन अगर करना चाहते हैं तो ऑफलाइन जन, चालान जनरेट कर लें, वरना ऑनलाइन पे क्लिक करें और सबमिट बटन पे क्लिक करें। इसके बाद जो है आप पेमेंट कर दें। एसबीआई नेट बैंकिंग पे आपको कोई चार्ज नहीं देना होगा। क्रेडिट कार्ड पे एक रुपये सतहत्तर पैसे देना होगा। बाकी आप यूपीआई से भी कर सकते हैं, डेबिट कार्ड से या फिर अदर बैंक डेबिट कार्ड से कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर लें और फॉर्म भरते समय अगर कोई प्रॉब्लम आ रही तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ये वीडियो देखने के लिए और मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।